Hello friends, welcome to civil engineer दोस्त यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ calculate quantity of cement sand and aggregate in slab, यानी कि हम slab में cement send और aggregate का कैलकुलेशन कैसे करते हैं इस बारे में आपको बताऊंगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले इस वीडियो को लाइक कर दिएगा, चैनल पर नए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया, बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा, जिससे कि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, तो अपने में टॉपिक की और calculate quantity of cement sand and aggregate in slab. तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने एक ये slab का एग्जांपल ले लिया जिसके अंदर कि मैं आपको बताऊंगा कि कितनी cement send और aggregate लगती है। तो सबसे पहले हमें क्या पता होना चाहिए कि जहाँ पे हम कंक्रीटिंग करने वाले हैं, ठीक है, उस slab की क्या साइज़ है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने जो slab की लेंथ ली हुई है एग्जांपल के तौर पे, ये 12 मीटर मैंने मान ली, ठीक है। आपकी जो होगी उस हिसाब से आपको कैलकुलेशन करना होगा, ठीक है। आपका मतलब कि जो रहेगा उस हिसाब से आपको करना है। तो यहाँ पे मैंने 12 मीटर ये लेंथ ले ली है और इसकी जो ब्रेथ ली है वो कितनी ली है, मैंने 6 मीटर ली हुई है, ठीक है। और थिकनेस कितनी ली हुई है वो ली है 0.15 मीटर। तो ये यहाँ पे ये थिकनेस है, ठीक है। और इसके अंदर जो हम कंक्रीटिंग कर रहे हैं वो किस ग्रेड की कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि जो हमारा आंसर आएगा वो ग्रेड के अकॉर्डिंग होता है, यानी कि जो सीमेंट की क्वांटिटी हर एक चीज़ जो डिपेंड करती है, ठीक है, सीमेंट के हो या सैंड हो या aggregate, वो किसके ऊपर, वो ग्रेड के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। तो यहाँ पे m20 ग्रेड क्लेम करेंगे तो इसका रेशियो क्या होता है, वो होता है one ratio one point five ratio three, ठीक है। ये रेशियो आपको पता चल गया m20 ग्रेड का। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं क्या निकालना होगा कि वॉल्यूम, इस slab का क्या वॉल्यूम है, ठीक है। तो वॉल्यूम ऑफ concrete जो हमारा पहले निकलेगा वो वेट में निकलेगा, ठीक है, यानी कि जो ये रहेगा वो हमारा वेट में निकलेगा गीली के लिए, ठीक है, गीली concrete जो रहेगी। तो length into breadth into thickness, ठीक है, यानी कि ये लेंथ और ये ब्रेथ और ये थिकनेस, इन तीनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें वेट वॉल्यूम मिल जाएगा। तो बस तीनों को मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो लेंथ हमारी 12 मीटर थी, ब्रेथ हमारी 6 मीटर है और थिकनेस हमारी 0.15 मीटर, ठीक है। अब इन तीनों का मल्टीप्लाई कर दिया तो आंसर ये कितना, 10.8 मीटर क्यूब, ये हमें आंसर मिल गया। अब इसके बाद हमें क्या निकालना होगा, ड्राई वॉल्यूम। क्यों? क्योंकि जो हम मटेरियल परचेस करते हैं मार्केट से, जो भी हमारा आएगा वो क्या रहेगा, ड्राई में रहेगा, ठीक है। ड्राई का क्या होता है वॉल्यूम, वो थोड़ा ज़्यादा होता है क्योंकि उसके अंदर एयर वाइट्स वगैरह भी इंक्लूडेड रहते हैं, ठीक है, और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो सबसे पहले हम क्या निकाल लेते हैं, ड्राई वॉल्यूम। तो ड्राई वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है, ड्राई वॉल्यूम इक्वल टू क्या होता है, वेट वॉल्यूम इंटू 1.54। और यहाँ पे 1.54 से हम क्यों मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो इसके ऊपर मैंने एक अलग से वीडियो बनाई हुई है जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप देखना चाहो तो जाके देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद हमें क्या करना है, सीधा वेट वॉल्यूम जो हमारा है उसको ये यहाँ पे हमें रख देना है और 1.54 से हमें मल्टीप्लाई कर देना है, तो हमारा वेट वॉल्यूम आ जाएगा। तो वैल्यू को हम रख देते हैं। तो फ्रेंड्स, वेट वॉल्यूम हमारा कितना 10.8 है, ठीक है, और यहाँ पे 1.54 से हमने मल्टीप्लाई कर दिया तो हमारा आंसर आ जाएगा कितना, ड्राई वॉल्यूम के लिए वो आ जाएगा 16.63 मीटर क्यूब, ठीक है। तो ये हमारा ड्राई वॉल्यूम हो गया, ठीक है। अब हमें क्या निकाल लेना है कि क्या हमें क्वांटिटी रिक्वायर्ड होगी सीमेंट या सैंड या aggregate की। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा सीमेंट के लिए, तो उससे पहले यहाँ पे आप ये देख लीजिए कि आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छी एक अपॉर्चुनिटी है कि अगर आप लोग गेट की तैयारी करना चाह रहे हो या आपके फ्रेंड्स करना चाहते हो उनको भी आप सजेस्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको मिल रहा है अनलिमिटेड एक्सेस, वो भी PrepLadder ऐप के ऊपर गेट के लिए, ठीक है। तो इसके लिए सिंपली आपको क्या करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वहाँ से जाके आपको PrepLadder ऐप डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। और कोड आपको यूज़ करना है क्या, CIVIL07।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे आपको क्या क्या मिल रहा है। तो यहाँ पे बिल्डिंग मटेरियल पढ़ाया जाएगा आपको बादल सोनी सर के द्वारा, जो कि सत्रह मार्च तक के लिए आपको एक्सेस मिल रहा है, ठीक है। और उसके बाद है सेकंड क्या, डिजिटल सर्किट, जो कि आपको पढ़ाया जाएगा शास्त्री सर के द्वारा, ठीक है। उसके बाद है थर्ड पावर इलेक्ट्रॉनिक्स, जो कि आपको पढ़ाया जाएगा साई बाबा सर के द्वारा। उसके बाद है थ्योरी ऑफ कंप्यूटेशन, जो कि आपको पढ़ाया जाएगा मल्लेश्याम सर के द्वारा, ठीक है। और उसके बाद है क्या, मैन्युफैक्चरिंग इंजीनियरिंग, जो कि आपको पढ़ाया जाएगा रविंद्र सर के द्वारा। तो फ्रेंड्स ये सारे सब्जेक्ट आपको मिल रहे हैं फ्री एक्सेस, तो देर मत करिए, जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वहाँ से जाके आपको PrepLadder ऐप डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। और कोड आपको यूज़ करना है क्या, CIVIL07, ठीक है। तो इसके बाद आपको सत्रह मार्च तक के लिए फ्री एक्सेस मिल जाएगा। तो आई होप फ्रेंड्स आपको ये काफ़ी अच्छा लगा होगा, ठीक है। तो अब आते हैं वीडियो की ओर। तो फ्रेंड्स अब यहाँ पे हमें क्या निकाल लेना, सम ऑफ रेशियो, यानी कि जो ये हम m20 ग्रेड की कंक्रीट जो यूज़ करेंगे slab के लिए, उसका सम ऑफ निकालना होगा, ठीक है। तो उसके लिए हमें क्या करना है, जो रेशियो है हमारा वन, वन पॉइंट फाइव और थ्री, इन तीनों को हमें जोड़ लेना है, ठीक है, प्लस कर लेना है। तो one plus one point five plus three, ठीक है, तो आया कितना फाइव पॉइंट फाइव, ये हमारा सम ऑफ रेशियो आ गया। अब इसके बाद हमें क्या कर लेना है कि वॉल्यूम निकाल लेना है, ठीक है। तो वॉल्यूम के लिए वॉल्यूम ऑफ मटेरियल का फार्मूला आपको क्या होगा कि ratio of material upon sum of ratio, ठीक है, यानी कि ये सम ऑफ ये निकाला और रेशियो क्या, ये जो वन है, ठीक है, सीमेंट के लिए करेंगे तो वन, सैंड के लिए करेंगे तो वन पॉइंट फाइव, और अगर एग्रीगेट के लिए करेंगे तो थ्री, ठीक है। तो ये हो गया। उसके बाद इंटू ड्राई वॉल्यूम, ठीक है। ड्राई वॉल्यूम क्या, ये जो हमने निकाला क्या sixteen point sixty three metre cube, ये हमारा ड्राई वॉल्यूम है। तो बस अब आपको फार्मूला पता चल गया। बस अब सिंपली हमें क्या कैलकुलेशन कर लेना है। तो नंबर वन हमें क्या करना है, वॉल्यूम ऑफ सीमेंट, तो सीमेंट के लिए वही क्या रेशियो ऑफ मटेरियल में या रेशियो ऑफ सीमेंट, तो वही सीमेंट का रेशियो क्या था, वन था, ठीक है। सम ऑफ रेशियो हमारा फाइव पॉइंट फाइव आया है, वो हो गया। ड्राई वॉल्यूम हमारा कितना आया है, सिक्सटीन पॉइंट सिक्सटी थ्री, तो वो हो गया। अब इसको हमें सॉल्व कर लेना है, तो वॉल्यूम ऑफ सीमेंट हमारा आ जाए कितना, three point zero two metre cube, ठीक है, यानी कि इतना मीटर क्यूब हमें क्या सीमेंट रिक्वायर्ड होगी। अब सीमेंट जो हम मार्केट से परचेस करते हैं वो किस में करते हैं, केजी में करते हैं, ठीक है, और बैग्स में, बैग में करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम केजी में निकाल लेते हैं कितना केजी में रिक्वायर्ड होगी। तो केजी में सीमेंट हमारे आई है कितना, ये जो हमारी वैल्यू आई है मीटर क्यूब, उसमें हमें क्या करना है, डेंसिटी ऑफ सीमेंट से हमें मल्टीप्लाई कर देना है। डेंसिटी ऑफ सीमेंट कितनी होती है, वन थाउजेंड फोर हंड्रेड फोर्टी, ठीक है। तो मल्टीप्लाई कर दिया तो हमारा आंसर आया केजी में कितना, four thousand three hundred fifty four K G, ठीक है, यानी कि इतना केजी सीमेंट हमें रिक्वायर्ड होगी। अब हमें क्या निकालना है, नंबर ऑफ बैग, जो कि मैंने अभी आपको बताया था। तो नंबर ऑफ बैग के लिए हमें सिंपली क्या करना है कि जो ये हमारी केजी में रिक्वायर्ड वैल्यू आई है, ठीक है, उसमें हमें डिवाइड कर देना है फिफ्टी से। क्यों? क्योंकि एक बैग का जो वेट होता है वो कितना होता है, फिफ्टी के जी होता है सीमेंट के, ठीक है। यहाँ फिफ्टी से डिवाइड कर दिया तो हमारा आंसर है कितना, eighty seven point zero eight bags, ठीक है, यानी कितना बैग हमें सीमेंट क्या रिक्वायर्ड होगी, ठीक है। यहाँ पे हमारा सीमेंट आ गया। अब हमें सैंड के लिए कैलकुलेशन कर लेना है।
अब वॉल्यूम ऑफ सैंड, तो वॉल्यूम ऑफ सैंड हम कैसे निकालेंगे, रेशियो ऑफ सैंड जो हमारा था, ठीक है, 1.5 वो हो गया, सम ऑफ रेशियो 5.5 और ड्राई वॉल्यूम, ठीक है, ये सारी वैल्यू हो गई। अब हमें क्या करना है, इसको सॉल्व कर लें तो आंसर है कितना, 4.53 मीटर क्यूब। लेकिन जो मार्केट में सैंड आती है वो किस में आती है, क्यूबिक फिट में, ठीक है। तो क्यूबिक फिट के लिए हमें क्या कर लेना है, जो ये हमारी वैल्यू आई उसमें क्या करना है, 35.3147 से हमें क्या मल्टीप्लाई कर देना है। यहाँ से क्यों मल्टीप्लाई करें, क्योंकि 1 मीटर क्यूब इसका टू कितना होता है, 35.3147, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे यहाँ पे हम इससे क्यों मल्टीप्लाई कर रहे हैं। बस यहाँ पे हमने सिंपली मल्टीप्लाई कर दिया तो वैल्यू हमारी आ जाएगी कितनी, 160.16 क्यूबिक फीट, ठीक है, यानी कितना क्यूबिक फीट हमें सैंड रिक्वायर्ड होगी। अब इसके बाद क्या करना है कि वॉल्यूम ऑफ Aggregate निकालना है, थर्ड नंबर। तो वॉल्यूम ऑफ Aggregate कैसे निकालेंगे, ratio of aggregate upon sum of ratio into dry volume. तो रेशियो ऑफ Aggregate हमारा 3 था, सम ऑफ रेशियो 5.5 था, ड्राई वॉल्यूम हमारा 16.63 था, ठीक है। बस इसको अब हमें सॉल्व कर लेना, तो हमारा आंसर है कितना है, 9.07 मीटर क्यूब, यानी कि इतना मीटर क्यूब हमें Aggregate रिक्वायर्ड होगी। लेकिन मार्केट में जो आती है वो किसमें आती है, क्यूबिक फिट में, ठीक है। अब आपके एरिए में आती होगी जिस भी उसमें, उसमें आप कन्वर्ट भी कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे हमें क्या करना होगा, 35.3147 से क्यूबिक फिट के लिए कन्वर्ट करने के लिए यहाँ पे मल्टीप्लाई करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दिया इससे, तो आया कितना, 320.33 क्यूबिक फीट, यानी कितना क्यूबिक फीट हमें क्या Aggregate रिक्वायर्ड होगी। अब इसके बाद हमें फोर नंबर लिखा लेना है कि कितना वाटर लग जाएगा, ठीक है। ये इसको लिए हमें क्या करना है कि 0.45 से हमें मल्टीप्लाई करना है जितना केजी हमें क्या सीमेंट रिक्वायर्ड होगी, ठीक। सीमेंट हमें रिक्वायर्ड थी कितनी, 4354 केजी, ठीक है। तो यहाँ पे इससे हमने मल्टीप्लाई कर दिया और यहाँ पे ये 0.45 से क्यों मल्टीप्लाई कर रहे हैं, क्योंकि जो m20 ग्रेड की concrete होती है उसमें जो हम निकालते हैं वाटर रिक्वायर्ड, तो उसके लिए यहाँ पे ये मतलब कि एक वैल्यू है, इससे हम करते हैं तो हमारा आंसर आ जाता है, ठीक है। और ये एक नॉर्मल कंडीशन के लिए है, ठीक है, बाकी कंडीशन के ऊपर डिपेंड करता है तो ये आगे पीछे भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ मल्टीप्लाई कर दिया तो हमारा आंसर आएगा कितना, 1959.3 लीटर्स, ठीक है, यानी कितना लीटर हमें वाटर रिक्वायर्ड होगा m20 ग्रेड के लिए, ठीक है, जो हम slab में क्या कर रहे हैं, कंक्रीटिंग, ठीक है। तो आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं ये वीडियो आपको कैसी लगी है, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। Thanks for watching.